मित्रों, जैसा कि हम सभी को पता है कि श्री कृष्ण का नाम लेने से पहले ही राधा का नाम आता है, अर्थात हम जब भी कहते हैं तो राधे कृष्णा ही कहते हैं। इसका मतलब एक बार श्री कृष्ण ने ही राधा से कहा था कि जब भी कभी मेरा नाम आएगा उससे पहले राधा का भी नाम जरूर आएगा। भगवान श्री विष्णु के अवतार श्री कृष्ण द्वापर में अवतार धारण कर प्रेम की एक अटूट रिश्ते के बारे में समस्त मानव को बताया था। कहा जाता है कि श्री कृष्ण राधा के बिना व राधा कृष्ण के बिना कुछ भी नहीं थे। आज भी अगर प्रेम की परिभाषा दी जाती है तो राधे कृष्ण का नाम सबसे पहले आता है, अर्थात श्री कृष्ण राधा जी से अटूट प्रेम करते थे, परंतु उन्होंने राधा से विवाह न करके रुक्मणी से विवाह क्यों किया? पर इसके पीछे की सच्चाई क्या आपको पता है? अगर नहीं जानते तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो के अंत तक, क्योंकि आज के वीडियो में हम जानेंगे कि ऐसा क्या था जो कृष्ण ने राधा से विवाह न करके रुक्मणी से विवाह किया था। मित्रों, इस वीडियो में आपको प्रेम और भक्ति के बीच के अंतर भी समझ में आने वाला है। कहा जाता है कि राधा व कृष्ण का प्रेम एक आत्मा व परमात्मा का मिलन था जो आज तक दूसरा नहीं हुआ। सदियों से पीढ़ी दर पीढ़ी राधा कृष्ण की प्रेम चलती आ रही है, जिसे सुनकर मन में यह सवाल आ ही जाता है कि इतना प्रेम होने के बाद भी कृष्ण ने राधा से विवाह क्यों नहीं किया। इसके पीछे लोगों में कई मत है। कुछ विद्वानों के मुताबिक कहा जाता है कि कृष्ण गोकुल में आए थे और माता यशोदा के यहाँ पले बढ़े थे, उनकी गौए को चराते थे, वह अपने मित्रों के साथ शरारत भी करते थे। कृष्ण राधा जी से 10 वर्ष की उम्र में पहली बार मिले थे। एक प्रचलित कथा के अनुसार राधा ने एक बार कृष्ण से पूछा वो उनसे विवाह क्यों नहीं करना चाहते हैं, तो भगवान श्री कृष्ण ने राधा से बताया था कि कोई अपनी ही आत्मा से कैसे विवाह कर सकता है। अर्थात कृष्ण राधा से कहना चाहते थे कि कृष्ण और राधा दो नहीं बल्कि एक ही हैं, वो दोनों का एक ही अस्तित्व है। राधा को यह भी एहसास था कि कृष्ण कोई साधारण इंसान नहीं है, अपितु भगवान का ही स्वरूप है। और राधा श्री कृष्ण के प्रति एक प्रेमी की तरह नहीं बल्कि भक्त की तरह थी, और एक भक्त और भगवान के बीच विवाह कैसे हो सकता है। राधा केवल प्रेमिका नहीं थी बल्कि एक अनन्य भक्त थी, जिसे हम लोग प्रेमिका की संज्ञा देते हैं। उनके प्रति भक्ति का प्रेम था, ना कि भौतिक प्रेम, इसलिए विवाह का सवाल ही पैदा नहीं होता। राधा को ठीक तरह से समझने के लिए भक्ति रस व प्रेम रस को विस्तार से समझना होगा, जो कि एक आध्यात्मिक प्रेम का आनंददायक अनुभूति है। एक व्याख्या के अनुसार कृष्ण और राधा ने बचपन में खेल खेल में शादी की थी, लेकिन असलियत में शादी नहीं हुआ था। उन दोनों का प्रेम एक अलग ही तरह का प्रेम था जो वैवाहिक जीवन के स्तर से काफी ऊपर था।
राधा कृष्ण के नाम लेने के पीछे का कारण यह है कि वे एक दूसरे से आत्मीय तौर पर जुड़े हुए थे, इसलिए हमेशा राधा कृष्ण कहा जाता है, न कि रुक्मणी कृष्ण। वैसे रुक्मणी ने भी कृष्ण को पाने के लिए काफ़ी जतन की थी। रुक्मणी अपने ही भाई के खिलाफ हो गई थी, जबकि राधा ने कृष्ण को अपनी यादों में संजोए रखा। हालांकि कुछ विद्वानों के मुताबिक radha krishna ki kahani मध्यकाल के अंतिम चरण में भक्ति आंदोलन के बाद लोकप्रिय हुई। उस समय के कवियों ने इस आध्यात्मिक संबंध को भौतिक रूप दिया। प्राचीन समय में राधा का नाम नहीं आता था। हाँ, रुक्मणी, सत्यभामा, समेथा, श्री कृष्ण मसरा प्रचलित थी, जिसमें राधा का जिक्र नहीं मिलता है। कहा जाता है कि कृष्ण ने 8 वर्ष की आयु में ही राधा से प्रेम की अनुभूति हो गई थी। 10 वर्ष के बाद कृष्ण राधा से फिर कभी नहीं मिले। यहाँ तक एक तथ्य और है कि श्री कृष्ण ने राधा से इसलिए विवाह नहीं किया क्योंकि वे यह साबित करना चाहते थे कि प्रेम और विवाह दोनों ही अलग अलग पहलू हैं। प्रेम एक निस्वार्थ भावना है जिसे भक्ति की भी संज्ञा दी जा सकती है, जबकि विवाह एक समझौता या अनुबंध है जो जीवन भर के लिए एक स्त्री व पुरुष को एक बंधन में बंध दिया जाता है और उस बंधन में रहकर एक दूसरे के अनुसरण करते हैं। कृष्ण के राधा से विवाह न करने के पीछे एक तथ्य यह भी था कि समस्त मनुष्यों को आंतरिक प्रेम के बारे में सिखाया जा सके। राधा व कृष्ण का संबंध कभी भौतिक रूप में न रहा, बल्कि राधा कृष्ण से आध्यात्मिक रूप से जुड़ी हुई थी। अन्य पौराणिक कथाओं के अनुसार भी राधा और कृष्ण की तुलना नहीं की जा सकती, इसलिए भी वे दो नहीं एक थे। तो मित्रों, ये थे कुछ कारण जिसके वजह से विवाह नहीं किया। इसी तरह के और भी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।